इस लेक्चर के अंदर जो चीज़ हम देखने वाले हैं वो है डेटा इनकन्सिस्टेंसीज, यानी कि डेटा जब हम कलेक्ट करते हैं, डेटा हमारे पास आ जाता है और उसको हम machine learning मॉडल के लिए या हम artificial intelligence के लिए यूज़ करने वाले हैं, तो उस डेटा के अंदर जो इनकन्सिस्टेंसीज यानी कि बेतरतीबियाँ या तर, तरतीब के बगैर जो डेटा होता है, या कोई भी ऐसी अनॉमली, एबनॉर्मेलिटी या डेटा का ख़राब होना या डेटा का बीमार होना, I am just making it up by the way, बीमार नहीं होता डेटा, ख़राब होता है। सो, जब हम उन चीज़ों को देखते हैं तो उनको क्योर करते हैं ताकि हमारा मॉडल जो है वो अच्छा है। तो डेटा इनकन्सिस्टेंसीज अभी हम देखेंगे इस लेक्चर के अंदर, एंड then later on उन इनकन्सिस्टेंसीज को रिमूव करने के तरीके भी देखेंगे। So let's see on our screen के डेटा इनकन्सिस्टेंसीज असल में होती क्या हैं। होपफुली, uh, इस लेक्चर के अंदर ये चीज़ें जो अब हम कवर करेंगे देन यू विल अंडरस्टैंड कि डेटा इनकन्सिस्टेंसीज कितना इंपॉर्टेंट पार्ट अदा करती हैं अगर आप उनको हैंडल करते हैं in a nice way. Let's begin. मैं स्क्रीन आपके सामने अपनी शेयर करता हूँ, यहाँ पे आपको स्क्रीन नज़र आ रही होगी। सो, हमारा जो टॉपिक है that is related to data inconsistencies. Let me just put it there, data inconsist inconsistencies, ठीक है। डेटा के अंदर जो डिफरेंट किस्म की इनकन्सिस्टेंसीज आती हैं या बेतरतीबियाँ आती हैं, हम उनको देखने वाले हैं कि वो क्या होती हैं। सो, पहली किस्म की जो इनकन्सिस्टेंसी है वो तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपका डेटा जो भी आ गया, आपने कलेक्ट कर लिया या किसी ने कलेक्ट किया, whatever was the reason of collecting the data, उसके अंदर जो पहली इनकन्सिस्टेंसी आती है वो होती है इनकन्सिस्टेंट, इनकॉन्सिस्टेंट बेतरतीबी जो होती है, इनकन्सिस्टेंट फॉर्मेट्स, फॉर्मेट्स, ठीक है। तो इनकन्सिस्टेंट फॉर्मेट्स क्या होती हैं? बेसिकली ऐसी फॉर्मेट्स जो आपके डेटा के अंदर इनकन्सिस्टेंट होती हैं। फॉर एग्जांपल, आपने एक डेटा कलेक्ट किया, उसके अंदर आपके पास एक कॉलम था डेट का, ठीक है। आपने डेट का कॉलम कलेक्ट किया और उसके साथ सारे का सारा डेटा जितने डिफरेंट कॉलम्स हैं उसके अंदर वो आपने कलेक्ट किए। सो डेट की जो फॉर्मेट है वो बेसिकली तीन या चार किस्म की होती है। अगर आप देखें तो date date dash month month dash year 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 year, ठीक है। एक तो ये होती है, एक होती है year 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 dash month month and dash date date. So usually क्या होता है, ये डिफरेंट किस्म के रीजन्स के अंदर डिफरेंट किस्म की डेट्स जो हैं वो यूज़ की जाती हैं। कभी कभार आपकी डेट जो होती है date date slash month month slash आपके पास ईयर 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 इस तरीके से भी आती है डेट। और अक्सर औकात आपके पास डेट जो है वो इस तरीके से भी आ जाती है, नाइनटीन्थ फॉर एग्जांपल इस तरीके से डेट है, nineteenth of December और ये होती है 2022 अगर लिखा जाए तो इस तरीके से भी डेट आ सकती है। And then there are many other formats of same date. आपने क्या करना होता है, आपने फाइंड आउट करना होता है कि किस जो, अ, कौन सी ऐसी फॉर्मेट है which are important for you, जो आप समझते हैं कि जिस एरिया में आप प्रेजेंट करना चाह रहे हैं डेटा या इसको कलेक्ट करके इस पर एनालिसिस करना चाह रहे हैं, तो वो डेट की जो फॉर्मेट है वो कौन सी आपने रखनी है, ठीक है। तो आप डिफरेंट किस्म की फॉर्मेट्स को सिंगल फॉर्मेट के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं, यानी कि जो भी आपके डेट की फॉर्मेट हो, जैसे भी डेटा कलेक्ट किया, convert that into single non format. वो कोई भी हो सकती है। से फॉर एग्जांपल मुझे जो पसंद है डेट की format that is this one, और ये ज़्यादातर एशियन कंट्रीज़ के अंदर भी और यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर भी ज़्यादातर ये चलती है, यूएस वगैरह के अंदर ये उल्ट डेट जो है वो ज़्यादातर चलती है, but it's up to you, आप अपने कंट्री ऑफ रेजिडेंस की बेस पे ये देख सकते हैं जहाँ का प्रोजेक्ट है बेसिकली, ठीक है। सो ये आपके पास एक चीज़ जो है वो ईजिली आपके सामने आ गई, इनकन्सिस्टेंट फॉर्मेट्स। इसको आपने इनकन्सिस्टेंट फॉर्मेट को एक फॉर्मेट में चेंज कर देना है। तो अगर एक कॉलम के अंदर आपके पास मल्टीपल फॉर्मेट्स में डेटा है, आप उसको एक में चेंज कर देंगे। द नेक्स्ट वन इनकन्सिस्टेंसी के अंदर जो अगली इनकन्सिस्टेंसी है that is called as naming conventions. Inconsistent, inconsistence, inconsistent बल्कि नेमिंग कन्वेंशंस, नेमिंग कन्वेंशंस। अब नेमिंग कन्वेंशंस किस तरीके से इनकंसिस्टेंट हो सकती हैं मैं भी आपको समझाता हूँ। से फॉर एग्जांपल आपने अपना एक डेटा कलेक्ट किया, डेटा कलेक्ट करते साथ ही आपके पास एक डेटा है जिसका नाम है कंट्री, ठीक है। तो आप क्या करते हैं, कंट्री के डेटा के अंदर जब आप कंट्री का डेटा कलेक्ट करते हैं, आपके पास कंट्री के नाम के अंदर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जब लिखा गया, कभी इसको यूएसए लिखा गया, कभी यूनाइटेड स्टेट्स लिखा गया है, कभी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका लिखा गया है। यू डॉट एस ए के साथ भी हो सकता है और पूरे का पूरा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका भी हो सकता है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो आप क्या करते हैं, इन चार फॉर्मेट में से कोई एक चूज करके उस नेमिंग कन्वेंशन को आप एक कंसिस्टेंट नेमिंग कन्वेंशन में ले जाते हैं। इनकंसिस्टेंट क्या होता है, ये इनकंसिस्टेंसी है कि यूएसए इस तरीके से लिखा हुआ है तो ये यूएसए इसी से इसी तरीके से आना चाहिए, लेकिन वो ऐसे नहीं आता। And then the USA is coming in different way. For example वो यूनाइटेड स्टेट्स की फॉर्म में लिखा है, यूएसए की फॉर्म में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की फॉर्म में। You have to make these four into one consistent format. Same वही चीज़, इनकंसिस्टेंट डेटा को आप कंसिस्टेंट डेटा के अंदर कन्वर्ट कर रहे हैं जो वन फॉर्मेट है। से फॉर एग्जांपल मुझे पसंद है कि मैं डॉट इस तरीके से लिख दूँ ताकि मेरे पास सारे का सारा यूएसए ऐसे लिखा जाए। So it's you, you have to decide कि आपने यूएसए लिखना है, यूनाइटेड स्टेट्स लिखना है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका लिखना है, और whatever you want to use the convention you can actually utilize that type. तो ये आप पे डिपेंड करता है। एट द एंड जो रिपोर्ट होगी उसके अंदर आप ऑब्वियसली यूनाइटेड स्टेट्स ही कहेंगे, लेकिन डेटा के अंदर आप यूएसए एक ही तरह से लिखेंगे। ठीक हो गया। अब आगे चलते हैं। नंबर थ्री पे जो आपकी है वो होती है टाइपोग्राफिकल एरर, यानी कि number three is typo typographical errors. अब टाइपोग्राफिकल एरर्स कौन-कौन सी होती हैं ये आपको भी पता है कि टाइपोग्राफी को होती है मिस्टेक्स इन डेटा एंट्री, वो कोई भी हो सकती हैं mistakes, mistakes in data entry. आप जब डेटा एंटर कर रहे होते तब भी मिस्टेक्स हो सकती है। से फॉर एग्जांपल पाकिस्तान कंट्री का नाम है, आपने पाकिस्तान ये वाला सही लिखा है, लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि इस तरीके से भी लिखा जाता है, टाइपो हो जाती है ना आपसे, टाइपोग्राफिकल मिस्टेक, यानी कि दो दफ़ा ये आ गया, या एन ने लिखा हुआ, या पी छोटा हो गया, पी बड़ा हो गया। सो इस तरीके से टाइपोग्राफिक मिस्टेक्स क्या होती हैं, आप गलतियों को सुधारते हैं, यानी कि अगर मेरे पास पी छोटा लिखा आ गया एक दफ़ा और बाकी सारी दफ़ा पी बड़ा है, तो मैं ये इस इनकंसिस्टेंसी को एक्चुअली पी कैपिटल में ले जाऊंगा एंड पूरे पाकिस्तान के स्पेलिंग लिख दूंगा। So this is one of the other typographical inconsistency जो हमें देखनी होती है, ठीक है। फिर इसके अलावा इनकंसिस्टेंसी यानी कि बेतरतीबी में एक और बेतरतीबी होती है विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और ये आप लोगों को मैंने पहले भी बताई है, दैट इज़ डुप्लीकेशन। डुप्लीकेशन यानी कि डेटा दो दो दफ़ा आया, मतलब एक बंदे का एक दफ़ा डेटा आया, दूसरे का भी वही बंदे का दोबारा फिर दोबारा आ गया। सो दो या दो से ज़्यादा दफ़ा जब एक ही रो जो है वो बार बार आती रहे तो इसको बोलते हैं डुप्लीकेट्स। तो ये भी इनकंसिस्टेंसी है, ठीक है। So you have to remove that duplicate as well. समझ आ गई यहाँ तक, ठीक है। अब इसके बाद आपके पास जो पांचवी इनकंसिस्टेंसी होती है that is called contradictory data, यानी कि जब आपके पास कॉन्ट्राडिक्टरी डेटा आता है, कौन सा डेटा जो कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है। से फॉर एग्जांपल मैं आपको मिसाल देता हूँ, आपने डेटा लिया है एज का, ठीक है, और ये आपकी है सन की एज और ये है फादर एज, ठीक है। सन एज और फादर एज, सन की एज जो है वो हमेशा फादर की एज से छोटी होती है, यानी कि सन जो है उसकी जो एज है, बेटे की एज हमेशा छोटी होगी फादर की एज से। ये एक लॉजिक है हमारे पास, ठीक है।
और ज़ाहिर बात है हमारे मुआशरे के अंदर ऑब्वियसली ऐसा ही होता है, इवन दो कि हमारे पास जो है सन और फादर की एज में जो फ़र्क होता है वो दस से पंद्रह से बीस साल से भी ज़्यादा हो सकता है। So it's up to us के ये किस तरीके से आती है। बाय द वे दस साल तो नहीं होगा, बाय द वे ये बहुत बड़ा डिफरेंस होगा, I am just saying के डिफरेंस बड़ा होगा। सो, अगर लॉजिकली फादर की एज किसी डेटा में, फॉर एग्जांपल फादर की एज आ रही है चालीस और बच्चे की पचास होगी, इसका मतलब है कि ये लॉजिकली ट्रू ही नहीं है, ऐसा पॉसिबल हो ही नहीं सकता। हाँ, ये हो सकता है कि ज़ाहिर बात है कोई जो निकाह है वो बाद में हुआ हो और हो सकता है कि मतलब किसी यंग बंदे ने किसी एक ओल्ड लेडी के साथ शादी कर ली हो, but in cultural cultural perspective अगर पाकिस्तान में देखा जाए या इंडिया के अंदर देखा जाए, इट्स वेरी रेयर, बहुत रेयर होता है। सो, इस वजह से ये कल्चरल पर्सपेक्टिव भी देखे जाते हैं। और सेकेंडली ये जो आपके पास कॉन्ट्राडिक्टरी डेटा आ जाता है कि फादर की एज सन से बड़ी होनी चाहिए, अगर ये उल्ट हो जाए सो देयर इज़ सम बेतरतीबी here, so you have to remove that inconsistency. Inconsistency ये वाली भी आपने रिमूव करनी होती है, ठीक है। और ये इनकॉन्सिस्टेंसीज कैसे रिमूव की जाती हैं, you use different kind of Python scripts जिनके थ्रू आप इनको रिमूव कर सकते हैं, and then it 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 would be really helpful for you कि किस तरीके से आप इस तरह की इनकॉन्सिस्टेंसीज के साथ डील कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो सारे का सारा तरीका है ये बेसिकली आप python के अलावा एक्सेल के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं, और बेसिक जो आपकी डेटा फॉर्मेटिंग की लाइब्रेरीज़ हैं जिसमें आप सी एस वी फाइल बना रहे हैं तो वहाँ डेटाबेसेस के अंदर जाके इसको करेक्ट भी कर सकते हैं, मैनुअली भी कर सकते हैं और python स्क्रिप्ट के साथ भी। और अब मैं एक दो एग्जांपल्स आपको इनकॉन्सिस्टेंसीज की दिखाता हूँ और फिर उस पर हम बात करते हैं कि किस तरीके से ये हम रिमूव कर सकते हैं इनकॉन्सिस्टेंसीज को। मैं स्क्रीन अपनी शेयर करता हूँ आपके साथ। यहाँ पे आप देखें तो मिसिंग वैल्यूज़ के बाद अभी जो तीसरी नोटबुक है मैं यहाँ पे बनाता हूँ, इनकॉन्सिस्टेंसीज इन डेटा I P Y N B, ताकि ये आपके पास इस तरीके से थ्री नंबर जो नोटबुक है वो आपके पास आ जाए। सो वी विल सी कि ये एग्जांपल्स हम किस तरीके से लेके आते हैं। सबसे पहले तो हम कोई भी एक डेटा जनरेट कर लेते हैं, से for example just a minute, ये मेरे पास एक डेटा आ गया, ठीक है। ये एक डेटा मैंने यहाँ पे python एम एल के साथ ही इंपोर्ट कर लिया और ऑब्वियसली ये मेरे पास डेटा आ गया। लाइब्रेरीज जो हमें चाहिए, import pandas as P D, ये हमने इंपोर्ट की और ये जो डेटा है हमने ये डेटा एक बना लिया। डेटा इस तरीके से हमारे पास आ गया और अगर मैं डेटा डॉट हेड करूँ then maybe we can have a look on the data जो नहीं आ रहा हमारे पास। So we have to convert that into pandas data frame, make pandas data frame.
सो उसके लिए आप D F is equal to pandas data frame में ये वाला डेटा ले जाते हैं and now it will show me if I write here D F. तो ये डेटा मेरे पास आ गया, ठीक है। मेरे पास डेट है, कंट्री है, नेम है, सेल्स 2020 की है एंड सेल्स twenty one, 2021 की है। सो यू कैन सी कि इनकन्सिस्टेंसीज यहाँ पे हमने इंड्यूस करवाई हैं ऑलरेडी। डेटा के अंदर ये हमारी डेट्स भी ख़राब आ रही हैं, ठीक है, और हमारे पास कंट्री के नाम भी डिफरेंट किस्म के आ रहे हैं, ठीक है, और हमारे पास जो, अ, लोगों के नेम है वो भी आप देख लें कि डिफरेंट किस्म के हैं, डुप्लीकेट्स भी हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे हमारे पास इस डेटा के अंदर हैं। अब हम बारी बारी देखेंगे कि ये डेटा हमें किस तरीके से, अ, परफॉर्म, अ, हेल्प करता है इनकन्सिस्टेंसीज को रिमूव करने में। मैं यहाँ पे पहला जो अपना, अ, टास्क लिखूंगा that is standardizing the date format. हमने पहला टास्क ये करना है कि डेट को स्टैंडर्डाइज करना है। तो हम क्या करेंगे, simply D F into date, date लिखने के बाद P D to date time, ये हमारे पास एक कमांड होती है कि अपने पांडास का डेटा फ्रेम जो है ये वाला, इसको डेट टाइम फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दें, ठीक है। ये हमारे पास एक फंक्शन है जो क्या करता है, उस कॉलम को लेके ना एरर्स को रिमूव कर देता है and then we will have a nice data. मैं यहाँ पे डी एफ डॉट हेड भी बाद में करता हूँ जो आपको दिखाएगा कि किस तरीके से हमारे पास डेटा जो है वो आ जाता है। सो, अगर आप चेक करें हमारे पास यहाँ पे जैसे मैंने इस कमांड को रन किया तो इसने क्या किया, बेसिकली हमें जो डेटा है वो इस फॉर्मेट में दे दिया। This is one of the formats. और अगर आप गौर करें यही चीज़ हमारे पास यहाँ पे है, लेकिन हमारे पास सेकंड जो टास्क है उसमें भी डेट गलत है, थर्ड वाले में भी गलत है एंड देन फोर्थ वाले में भी गलत है। So we have to see कि इन चीज़ों को हम कैसे डील कर सकते हैं, राइट। सो पहली चीज़ ये है कि हमने जब स्टैंडर्डाइज डेट करनी है तो हम उसकी स्ट्रिंग फॉर्मेट भी बता सकते हैं कि डेट को किस तरीके से लेना है, ठीक है। And then you can actually work on this. For example मैं यहाँ पे इस डेटा को दोबारा से रन करता हूँ, इसको भी और ऊपर वाली सारी कमांड्स को भी, ताकि मेरे पास जो डेट है वो इस तरीके से आ जाए। लेट्स सी कि ये हमारे पास अब डेट जो है इसको सेटल डाउन करता है कि नहीं करता। Okay, so D F dot head, अब हमारे पास यहाँ पे आ गई है नन वैल्यूज़, ठीक है। तो हमने क्या किया, बेसिकली जो हमारे पास डेट थी उसको हमने रख ली है, जो इनकन्सिस्टेंट डेट्स थी उनको हमने रिमूव कर दिया। But on the other side you can see कि हमारे पास ये जो फॉर्मेट्स डिफरेंट किस्म की आई हैं, we can actually make them here और हम उसको फिल कर सकते हैं, यानी कि 1, 2 और 3 को हम बाद में फिल कर सकते हैं कि हमारे पास जो टिपिकल डेट है वो किस तरीके से आ रही है। So it will be simple. आप क्या करेंगे, जो हमारे पास नल वैल्यूज़ हैं इन डेट फॉर्मेट उनको आप रिप्लेस कर देंगे 1 12 2021, क्योंकि ये सेम डेट है। अगर गौर करें 1 दिसंबर 2021, 1 दिसंबर 2021, 1 दिसंबर 2021 एंड 12 यानी कि दिसंबर 1 2021। So you can actually replace them. या इसके अलावा आपके भी माइंड में जो भी डेटा आता है वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। So I will leave that as an assignment, क्योंकि आज से ऑनवर्ड आपके पास छोटी छोटी असाइनमेंट्स भी यहीं पे होंगी। Now I would say impute या आप फिल Fill the date and try another method to complete the date format inconsistencies. ठीक हो गया, ये आपकी असाइनमेंट है और इसको मैं इस तरीके से लिख भी देता हूँ। तो ये पहली असाइनमेंट आज की आपको मिल गई कि यहाँ पे आपने अब चेक करना है कि किस तरीके से इन डेट को हम इम्प्यूट कर सकते हैं। और ये छोटी-छोटी असाइनमेंट्स इस वजह से ज़रूरी हैं ताकि आपको पता चल सके कि आपकी गलतियाँ कहाँ पे होती हैं and how you can actually impute different things. यहाँ तक क्लियर होगी जी बात आपको? ओके, सो हम इसको कई तरीक़ों से बाय द वे हम रिजॉल्व कर सकते हैं, but I would I would just say कि आप इसको फिल भी कर सकते हैं and then you can also find another way to do it, it's totally up to you. So मैंने आप पे छोड़ा है कि आप ये नल वैल्यूज़ को या नैन वैल्यूज़ को कैसे इंप्यूट करते हैं, जो हमने कल भी देखा था। You can actually fill with this constant value as well, जो कल मैं आपको नहीं बताया था। There is another method to fill the values, उसको आज के लेक्चर के मैंने लेक्चर के लिए रखा था कि आप ये वाली वैल्यू, ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू तीनों में एक ही कांस्टेंट के साथ फिल कर दें। कांस्टेंट होता है ऐसी वैल्यू जो चेंज ना होती हो, ठीक है, जो चेंज ना होती हो। सो, आप क्या कर सकते हैं, आप ऐसी वैल्यू के साथ भी उसे रिप्लेस कर सकते हैं जो कभी चेंज नहीं होती, और ऐसी वैल्यूज़ के साथ भी रिप्लेस कर सकते हैं जो चेंज होती हैं। तो कांस्टेंट का मतलब है आप एक ही वैल्यू तीन नल वैल्यूज़ के अंदर फिल करते हैं, ठीक है। ओके, सो अब हमारे पास इससे अगला जो इनकंसिस्टेंसी है वो है naming, name of the country. So हम क्या करेंगे, harmonise the name of the country. हम नेम ऑफ द कंट्री जो है उसको हार्मोनाइज करते हैं। अगर आप दोबारा से डेटा को देखें तो हमारे पास जो डेटा है वो कुछ इस तरीके से है, USA, USA, America, United States. अक्सर औकात ऐसा होता है कि आप इसको स्ट्रिंग ऑपरेशंस के साथ भी कर सकते हैं। स्ट्रिंग ऑपरेशन क्या है कि ये सारे कैपिटल हैं, इनको सभी को स्मॉल कर दें, वो भी हो सकता है। अगर ये सारे कैपिटल नहीं है और स्मॉल है, इनको सभी को कैपिटल कर सकते हैं। अगर आप लेटर केस में करना चाहते हैं, टाइटल केस में करना चाहते हैं, it's up to you. So you have to think कि आपने किस तरीके से इस इनकंसिस्टेंसी को, अ, कंसिस्टेंसी को रिमूव करना होता है। सो, जो मैं तरीका यहाँ पे यूज़ करूँगा that is related to country के जो मैपिंग है, हम उसके तरीके से इसको लेके चलते हैं। और यहाँ पे मैं डायरेक्टली जो है, अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो कंट्री है, अगर गौर करें कंट्री ये वाला कॉलम है जिसके अंदर ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। सो मैं क्या करता हूँ, मैं कहता हूँ कि कंट्री मैपिंग के अंदर एक हमने एक क्या उसे बोलते हैं, एक नया ऑब्जेक्ट बनाया जिसके अंदर यूएसए उसको यूनाइटेड स्टेट्स बोल दिया, या यूएसए को हमने यूनाइटेड स्टेट्स बोल दिया, या अमेरिका है उसको भी यूनाइटेड स्टेट्स बोल दिया।
यानी कि हमने क्या किया, जहाँ जहाँ पे यूएसए लिखा है उसको रिप्लेस कर दिया यूनाइटेड स्टेट्स से, जहाँ जहाँ पे यूएसए में डॉट डाल के लिखा है उसको रिप्लेस कर दिया यूनाइटेड स्टेट्स से, फिर जहाँ जहाँ पे अमेरिका लिखा है उसको भी यूनाइटेड स्टेट्स के साथ हमने रिप्लेस कर दिया। सो हम डी एफ कंट्री एक जो कॉलम है उसके अंदर चेंज लाएंगे, D F country dot replace करने के बाद ये जो ऑब्जेक्ट हमने बनाया था इसके साथ रिप्लेस कर देंगे, and D F dot head अगर करके देखें then it will be like this United States. तो ये harmonise the name of country हमने कर दिया। इसका सिंपल ये तरीका फाइंड एंड रिप्लेस, जो आप एक्सेल शीट के अंदर भी करते हैं ना, आपने अक्सर औकात कंट्रोल एफ करके फाइंड किया होगा या कंट्रोल एच करके एक्सेल के अंदर चीज़ों को रिप्लेस भी किया होगा। तो फाइंड एंड रिप्लेस की कमांड python के अंदर ऐसे चलती है, आप एक्सेल के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं यही चीज़, और आप मैनुअली भी इस चीज़ को फाइंड एंड रिप्लेस कर सकते हैं। ठीक है जी। अब इसके बाद है जी हमारे पास अगली कंसिस्टेंसी, इनकंसिस्टेंसी जो है जी हार्मोनाइजिंग हमने करना है नेम को। ठीक है, अब हमने क्या करना है, correct the typographical mistakes in name. हम इनको करेक्ट करते हैं टाइपोग्राफिकल जो मिस्टेक्स हैं हमारे पास नेम के अंदर। और से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आपको गोरों की एग्जांपल क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि आपने फिर देसी एग्जांपल्स बनानी है। So that's the main task. For example यहाँ पे हम अगर करेक्ट करें कि जॉन डो जो यहाँ पे लिखा हुआ है, इसका असल नेम ये है जी जे ओ एच एन, ठीक है, जॉन डो। तो आपने क्या करना है, उनको रिप्लेस करना है। सेम वही चीज़ है कि आपने रिप्लेस की कमांड लगाते जाना है। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे जॉन लिखा हुआ है, यहाँ पे जॉन के स्पेलिंग गलत हो गए हैं, तो हम इसको करेक्ट कर रहे हैं सिंपली। लें जनाब, दोनों करेक्ट हो गए। सो फाइंड एंड रिप्लेस की कमांड है अगेन, ठीक है, जेन डो जॉन डो, तो हमने जॉन का जो एन पीछे था वो आगे ले आए। This is, this is how you can do it. फिर हम क्या करते हैं, रिमूव डुप्लीकेट्स। कैसे रिमूव करेंगे डुप्लीकेट्स, आपको भी पता है। रिमूव डुप्लीकेट्स, रिमूव डुप्लीकेट्स के लिए आप सिंपली कमांड यूज करते हैं D F is equal to D F drop dot duplicates, drop underscore duplicates, not, uh, not dot duplicates. तो आपने कौन से, किस बेस पे डुप्लीकेट्स को रिमूव करना है, आपने नेम की बेस पे करना है, ठीक है, क्योंकि नेम आपका दो दो दफ़ा आ रहा है और आपको पता है कि ये दोनों की जो सेल्स हैं वो डिफरेंट आपके पास आ रही हैं। तो आप एक कॉलम की बेस पे भी कर सकते हैं, टोटली भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर मैं आपको डी एफ ऐड करके दिखाऊं, आपके पास अभी भी कोई डुप्लीकेट्स नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर जॉन डो को देखा जाए तो इसके दो नाम हैं, लेकिन यहाँ पे भी वैल्यू डिफरेंट है, यहाँ पे भी डिफरेंट है, सो इट वोंट रिमूव। लेकिन अगर हम यहाँ पे बाकायदा बताएंगे कि सब सेट करो बेस्ड ऑन द नेम्स, तो अब देखें ये आपके डुप्लीकेट्स रिमूव हो गए। So you can also tell the column name के किसकी बेस पे रिमूव करना है। लाइक यहाँ पे चेक करें कि आपके पास जॉन डो भी था, जॉन डो भी, और यहाँ पे जेन डो और जेन डो भी, तो आपने इसे रिमूव कर दिया, ठीक है। अब इसकी मिसाल मैं आपको एक और देता हूँ, अब गौर कीजिएगा। मैं यहाँ पे जॉन डो की बजाय मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अमार, यहाँ पे लिख देता हूँ अमार, यहाँ पे लिख देता हूँ फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हमज़ा, और यहाँ पे लिख देता हूँ हज़मा, ठीक है। अब मैं दोबारा से ऊपर से नीचे तक दोबारा आपको सारे के सारे कोड्स रन करके दिखाता हूँ ताकि आपके पास नेमिंग कन्वेंशन तक वो सारे के सारे ऑटोमेटिकली आ जाएं। अब आप चेक करें यहाँ पे नेम है जी अमार का, अमार का, हमज़ा एंड हज़मा, इस तरीके से आ गया। तो आपको पता है यहाँ पे जो हमने रिप्लेस करना है अमार के नाम के अंदर ये इनकन्सिस्टेंसी है। So I can replace A M A A R with A A M M R, ठीक है। एक तो ये हमने रिप्लेस कर दी। दूसरा जो हज़मा लिखा हुआ है, हाजमा लिखा हुआ है, उसको हम हमज़ा के अंदर कन्वर्ट करने वाले हैं, लाइक दिस, ठीक है। सो ये इस तरीके से आप सिर्फ फाइंड एंड रिप्लेस कर रहे हैं, नथिंग मोर देन दैट, ठीक हो गया, ये रिप्लेस हो गए। This is how you can actually replace the things. और अगर मैं यहाँ से अब डुप्लीकेट करूँ नेम की बेस पे, it will do the same thing, name की बेस पे डुप्लीकेट्स रिमूव हो गए, ठीक है जी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया बात। अब अगर आप गौर करें, हम कॉन्ट्राडिक्टरी भी यहाँ से रिमूव कर सकते हैं कि कौन-कौन सी सेल्स जो हैं हमारे पास किस तरीके से आ रही हैं। I will just copy and paste the code ताकि आपके सामने ये कोड डायरेक्टली आ जाए। Say for example for demonstration let's assume sales 2021 should always be higher than sales 2022। हमारे पास हमेशा ये वाली सेल्स इस सेल से ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। So based on that we will remove the rows where this condition is not met. तो हम क्या करते हैं, वो रोज़ को रिमूव कर लेते हैं। मैं अब क्या करता हूँ, इससे ऊपर वाले सारी कमांड्स को रन करता हूँ ताकि मेरे पास जो डुप्लीकेट रिमूवल से पहले डेटा वो वैसे का वैसे ही है। डी एफ डॉट हेड अगर मैं करूँ, so this, this is my data set. अब ज़ाहिर बात है मैंने यहाँ से फिल एन ए भी करना है और बाकी चीज़ें भी करनी, बट आई वुड जस्ट से कि हमने क्या किया, यहाँ से सेल्स 2021 में जहाँ पे 2021 लेस देन एंड इक्वल टू है 2020 से, उस इंडेक्स की बेस पे हम कॉलम को ड्रॉप कर रहे हैं। सो हमारे पास बाकी क्या बच रहा है, हमारे पास सिंपली ये दो कॉलम बच रहे हैं, ठीक है। जहाँ पे वो कंडीशन पूरी हो गई है कि ये वाली सेल जो है इससे कम है, वो हमने उठा के बाहर की है। अगर ये गौर करें आप, यहाँ पे 2021 की सेल ज़्यादा होनी चाहिए 2020 की सेल से। तो हमने वो हाइपोथेसिस यहाँ पे रन किया, तो उसके बेस पे हमने जो अपना लॉजिकल, अ, चीज़ें थी वो निकाल दी। एट द एंड हमारे पास ये वाला डेटा बच गया। And this is how you can actually remove inconsistencies. ये पूरे के पूरी कोड बुक आपको मिल जाएगी। आपकी असाइनमेंट ये है कि आपने डेट वाली जो फॉर्मेटिंग है इसको सेट करना है, एंड दिस इज़ क्रूशियल। आपको नहीं पता, आपको शायद अंदाज़ा नहीं है कि these kind of assignments are very important for your growth और कोडिंग के अंदर। और सेकंड ये आपने करना है, कोई भी एक एग्जाम्पल डेटा सेट बनाएं, खुद से बनाएं या कहीं से लें, और उसकी इनकंसिस्टेंसीज उनको रिमूव करें, and it will help you a lot. ख़ासतौर पे स्ट्रिंग का रिप्लेस वाला फंक्शन आपको बहुत ज़्यादा काम करने को मिलेगा। ये था जी हमारा डेटा इनकंसिस्टेंसीज के बारे में, अ, एक छोटी सी इंफॉर्मेटिव लेक्चर। और अगर मैं दोबारा से वापस जाऊँ अपनी नोटबुक पे, तो हमने पांच किस्म की इनकंसिस्टेंसीज देखी हैं फॉर्मेट के अंदर, फिर हमने देखी है जी नेमिंग कन्वेंशन के अंदर नंबर दो, फिर हमने क्या देखा है, फिर हमने देखा टाइपोग्राफिक मिस्टेक्स जो होती हैं उनको रिमूव किया, डुप्लीकेट्स को रिमूव किया, और आपके पास जो कॉन्ट्राडिक्टरी लॉजिक आ रहा था हमने उसको रिमूव किया। ये जो पांच किस्म की आपकी मिस्टेक्स हैं या इर, अ, इनकंसिस्टेंसी, जब बेतरतीबियां हैं, एबनॉर्मेलिटीज़ हैं, इनकंसिस्टेंसीज हैं, Anomalies हैं डेटा के अंदर, ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट रखती हैं जब आप डेटा को कलेक्ट करते हैं। अगर डेटा एक भी इधर उधर हो गया सो आपकी आउटपुट पे फ़र्क पड़ेगा, आपके मॉडल पे फ़र्क पड़ेगा। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको? So please like, share and subscribe. Next lecture में हम बात करते हैं।